हेलो तोस्तों स्वागत है आप सभी का हमारे यूटूब चैनल सतेंदर गुरुजी पे दोस्तों इस वीडियो में हम आप के लिए मैथ के कुछ इंपोर्टेंट प्रस्ण लाए हैं जो आने वाले सभी परिक्षा जैसे की आर आर भी एंटी पी सी ग्रूप डी आर पी एप और एल पी टैक्नी से ने दे रेलबे के बिभीन परिक्षाओं के लिए ये वीडियो काफी इंपोर्टेंट होने वाला है इसलिए आप लोग वीडियो के आन्ते तक जरूर बने रहेगा तो चलिए शुरू करते हैं प्रश्ण संख्या एक सी पहला कोश्ण आप लोग के सामने है काफी इंपोर्टेंट है दोस्त क्या कह रहा है ध्यान से देखें कर रहें निम्लिक्षित का मान ग्याद कीजिए मेरी दोस्त आपके सामने है कि एंटी पीसी परिक्षा है देख रहें आराब एंटी पीसी में पूछा हुआ है कोशन कितना आसान है मेरी दोस्त देखो जब भी इस प्रकार के प्रस्ण आपके सामने जिंदगी में कहियों मिले न आपको क्या करना ऐसे कोशन को पीछे से बेहत आसान होता है इक कोस्टन बिना पेन और पेपर को भी तुम बना सकते हूँ कैसे दोस्ते ध्यान से देखो सबसे पहले इस जो यहाँ पर सोरा का बर्गमूल कितना होगा भाई सोला का बर्गमूल होता है चार चार जो है इस बारा में जुट जाएगा सभी का बर्गमूल कितना हो जाएगा सोला हो जाएगा बारे चार सोला आज सोला का बर्गमूल कितना निकल के आता है चार आता है बात को समझ दे अब इस चार जो है दोसे एकिस के साथ में जुट जाएगा तो दोसे एकिस के साथ में जुट जूरेगा और root 25 का value कितना होता है भाई root 25 का बर्गूल होता है 5 option number B इस प्रसंद का right answer होगा ठीक है दोस्त इस प्रकार से इस question को किया जाता है मेरे दोस्त एक बार बिना pain को समझे 16 का बर्गूल 4 4 जो है 12 में जूटेगा 16 16 का बर्गूल 4 आई कौन सा option में दिया है option B में दिया है तो इस question का right answer option B होगा ठीक है दोस्त तो उमीद है कि आप इस question को जरूर समझ गये होंगे अब हम लोग next question की ओर बर्गते है चलिए अगला question काफी important है का रहे देख लिए NTPC CBT2 पर रिक्षा यहने दूसरा जो NTPC में दूसरा एक्जाम तर उसमें पूछा गया है third discipline में देखिए 2022 का question है प्रोपेटेंड लॉस का कहार है एक बस्तु को 2332 रुपया में बेंचने पर किसी बेक्ती को 12% की हानी होई बात को समझ रहे है तो बस्तु का क्रेमुल कितना था मेरे दोस्त कोश्चन कह रहा है कि एक बस्तु को एक बस्तु को एक बस्तु ने 2332 रुपया में बेंचा तो उस बस्तु को 12% की हानी होई तो बस्तु का क्रेमुल क्यात किजिए मेरे दोस्त एक बात ध्यान में रखिएगा क्रेमल जो होता है अपने आप में 100% होता है हमेशा ठीक है अगर 10% हम profit पर इसको बेचेंगे न 10% profit पर तो इसका value कितना होगा 110 हो जाएगा अगर हम 10% loss पर बेचेंगे न तो इह हो जाएगा घट के कितना 90 यहनि 10% loss का मतलब 90% 10% profit का मतलब 110 हो जाएगा आज CP हमेशा constant होता है कितना 100% बस इस logic को ध्यान में रखिएगा कह रहा है 232 रुपे में बेचने पर किसी बेक्ती को 12% की हाने होई क्यतना हाने होई है 12% यहनि 100 में से बारग हाटाएगे तो क्यतना पचेंगा भाई यहनि कि उस बेक्ती वहा जो बेक्ती है 12% की हाने पर बेचा है यहनि बस्तु को उसने कितना बेचा है कितना 232 रुपयां बेच है चलो अब हम यहाँ पे क्रेमुल निकाल सकते हैं क्रेमुल होता है 100 परसेंट का भैलू हम आराम से निकाल सकते हैं ठीक है क्या करेंगे 232 को 88 से भाग करेंगे और 100 से गुना करेंगे ठीक है इसको कैसे करेंगे दोस्त ध्यान से देखो सबसे पहले से और 18rir Sai 32 सो हम काटें लिए हैं कलर को चेंज करते हैं इसको काटेंगे गटना बार में इता होखार संचल सों पर पूंढ़को ने इता हुआज से जब हम काटेंगे 232 को कितना बार में जाएगा 11 से इसको काटेंगे तही जाएगा 11, 12 यहां से 1 चला जाएगा तहे 11, 11 यहां से फिर 2 चला जाएगा तहे 11, 12 यहां से फिर 2 चला जाएगा तहे 11, 12 यहां से फिर 2 चला जाएगा अब हम 8 से इसको काट सकते हैं आठ से काट सकते हैं 8 दोनी 16 8 से हम काट सकते हैं नहीं 2 से काट वो सबसे पहले 4 दोनी 8 अई कटेगा 2 से 2 एकम 2 0 2 छक बार ठीक है 106 यानि 4 प्रतिसद के भेल हुए चाहिए ऐसे तुम इसको काट पिट ना करो डाइरेक्ट यहां पर कल्कुलेशन करो क्रेमल दिया है न 2332 को तुम भाग कर दो 88 का भ возьलू है तो 88 से भाग कर दो 100 से गुना कर दो 100 का भ vorbere निकल जाएगा अब हम इनको काटेंगे पीटेंगे अनसर छाँटेंगे देखो सबसे पहले तुम काटो किन से भाई इसको काटो तुम कितना बार में अब हम काटेंगे इसको 2 से 6 बर में जाएगा 6 सेvertक कुटेंगे तो 106 बार में जाएगा बात समझे हैं चार से हम 100 को काट सकता है 25 बारे में हमारे पास कितना बचा 206 गुना 25 кितना हो जाए भाई 106 गुना 25 5-100 कि जीरो हांसल कितना पंदर 25 दहिया 250 में हम 15 जोरे के कितना होगा 265 होगा इस question का answer कितना है भाई 2650 रुपिया option number A इस question का right answer होगा हम उमीद करते हैं कि आप लोग इस question को जरूर समझ गया है question को कैसे करना है 12% की हानिप पर बेचने का मतलब 88% उसने बेचा है जबकि रुपिया में केतना बेचा है रुपिया में 232 रुपिया में बेचा है ठीक है तो 100% का value हम आराम से निखाल सकते हैं क्या करेंगे 2332 को 88 का value है इसलिए 88 से भाग करेंगे 100 का निकालना है 100 से गुना करेंगे इसको हम सल्व करेंगे काटेंगे पीटेंगे तो हमारा 2650 इस question का right answer आएगा जो option ए में दिया गया है ठेका दोस्त तो हम उम्मीद करते हैं कि आप लोग इस question को जरू समझ गया होंगे अब हम लोग अगले प्रश्ण की और बरते हैं चलिए अगला question तीन नमर 225 अनुपात 144 का बर्ग मोला नुपात ग्याद कीजिए बहुत important question है देख रहे हैं क्या है 225 और 144 का बर्ग मोला नुपात ग्याद कीजिए जब भी ऐसा question है आपसे क्या पूछा जाए बर्ग मोला नुपात तो इस question को कैसे करेंगे देखो कुछ नहीं 225 यहाँ पर जो दिया है इसको लिख लेंगे कितना दिया भाई 225 दिया है देख रहा है कितना दिया है 225 और यहाँ पर कितना दिया है 144 इन दोनों के बिसमे ratio का सिम्बल है यह अनुपात का है हम लोगों से पूछा गिया बर्ग मोला नुपात 12 ही असान है क्या करेंगे इसके उपर root लगा देंगे अपने मन से ठीक है बर्ग मोला नुपात पूछा है यहाँ पर भी root लगा देंगे यहाँ पर भी अब हम इनका square root निकाल देंगे तो 225 का square root निकालेंगे तो कितना होगा भाई 15 होगा 144 का square root निकालेंगे तो कितना होगा भाई 12 होगा तो इस पॉरष्ण का right answer कितना होगा भाई 15 अनुपात 12 option number D हो जाएगा इस question का right answer तो हम उमेद करते हैं कि आप लोग इस question को जरू समझके होगे क्या करना है कैसे करना है हम आपको बता दिया है कुछ नहीं करना मेरे दोस्त यहाँ पर करना क्या जो यहाँ पर 225 और 144 दिया है न बस इसी का बर्गमूल निकल देंगे यह रूट कर देंगे 225 का और 144 का बर्ग मूल हमारा अंसर निकल जाएगा यह हो जाएगा 15 आई हो जाएगा कितना भाई 12 हो जाएगा ओप्शन डीस है ठीक है दोस्त चलिए आगे भरते हम लोग कोई दिक्कत था इस प्रश्ण में कोई दिक्कत नहीं है चलिए चलिए आगे कोश्ण काफी इंपोर्टेट है बनिया बनिया बच्चे से इस कोश्ण का अंसर का सही जवाब नहीं दे पाएंगे कितना भी परहें वो अभर बिर्लियंट हो गए न तो इस कोश्ण को सल्व करने उसको दिक्कत होगी मेरे दोस्ट आपसे जिंदगी में कभी भी यह कोश्ण नहीं बन सकता है अगर आपने नहीं परहें तो तो यहां इस कोश्ण को आप लोग ध्यान से देखिएगा इस कोश्ण में 6 बटा 8 में 5 का और 6 बटा 25 में 4 के अस्थानिय मान का योग लिखना है और आपके सामने गुरूप D का कोश्ण ने 2018 में पूछा गया दोस्त करना है क्या ध्यान से देखिएगा हम आपको एक कंसेप्ट सिखाते हैं अगर आप लोगों से हम पूछे कि 2, 3, 5, 6, 7 कोई संख्या है हम अपसे पूछे कि 5 का अस्थानिय मान बते तो कितना करेंगे भाई 5 का अस्थानिय मान निकलना मेरे लिए बहुत आसा है क्या करेंगे 5 का अस्थानिय मान निकलना इसलिए 5 लिखेंगे पांच के बाद जितना अंक है उतना जीरो इस पर बैठा देंगे समझ रहे हैं पांच के बाद दो अंक है इसलिए दो अंक हम बैठा देंगे तो पांच का अस्थानी मन कितना हो जाएगा पांसो अगर हम आप से पूछे कि दो का अस्थानी मन बताईए तो क्या होगा, सबसे पहले 2 आयेगा अग 2 के बाद जितना अंक है उतना 0 बैठ जाएगा 1, 2, 3, 4 2 के बाद 4 अंक है तो 4 गो हम 0 बैठा देंगे तो 2 का अस्थानिय मन यहीं हो जाएगा अब देखो दोस्त, यह तो 12 ही आसा नहीं, कोई बाच्चा कर लेगा हम आपसे अगर पूछे यहीं पे, अगर हम आपसे पूछे कि 7, 10, 6, 5, 3 है हम आपसे पूछे कि 6 का अस्थानिय मन बात यह तो क्या करेंगे दोस्त क्या करेंगे आप लोग, 6 लिखेंगे 6 के बाद जितना अंक है उतने 0 बैठाएगे, लेकिन इक गलत हो जाएगा इसके लिए दूसरे ट्रिक लगए क्यों कि हम आपसे अस्थानिय मन बात निकलना है तो 6 लिखेंगे ठीक है, 6 लिखेंगे, अच्छा 6 के बाद कितना अंक है, 6 के बाद 2 अंक है तो हम यहाँ पर 2 अंक है तो इसको हम क्या करेंगे दोस्त, इसको जो 6 फिर से समझे यहाँ पर 6 का अस्थानिय मन निकलना है तो 6 रहेगा, लेकिन इसको गुना कर देंगे मेरे दोस्त, 6 के बाद कितना अंक है, 2 अंक है तो हम नीचे में 2 जिरो बैठा देंगे, 100 से, 1 बाटा, 1 लिखकर 2 जिरो हम लगा देंगे, बात को समझे अगर हम लोगों से पूछा जब 5 का है, तो 5 का अस्थानिय मन क्या करेंगे, 5 लिखेंगे, गुना, 1 बाटा, 5 के बाद कितना अंक है, 1 अंक है तो यह गोजीरो हो जाएगा एक के साथ में, यहनि 10 से बाद कर देंगे, बात को समझ रहें अगर हम लोगों 3 से पूछे, तो क्या होगा, 3 होगा, बाटा, 3 होगा, गुना, 3 के बाद कोई अंक नहीं है, कोई अंक नहीं है, यहनि 3 जो है, खुद 10 समलों के बाद 3 अस्थान पर आते है, 3 0 नीचे में आ जाएगा, 1000 से गुना कर देंगे 1110 क्यों गुना करते हैं, इसको भी समझे, मेरे दूस्त, एकाई के अस्थान पर 3 है, दाहाई के अस्थान पर 5 है, सैक्रिया के अस्थान पर 6 है, इसलिए 100 से भागा देते हैं, दाहाई के अस्थान पर 5 था, इसलिए 10 से भागा दिये हैं, यहाँ पर जो 3 है नहीं मेरे लोगिक यहां पर लगाते हैं मेरे दूस्त सबसे पहले 6 बटा 8 को 10 समलों में लिखेंगे कितना होगा 6 बटा 8 को 10 समलों में लिखेंगे तो 6 को हम 8 से भागा करेंगे तो भागा जाएगा नहीं तो सबसे पहले 10 समलों लगांगे तो यह हो जाएगा 60 अब भागा दो 8 सत कितन हो जाएगा 40 हो जाएगा ठीक है भाई अब देखु इनलिए 6 भटा आठ को जब हम भागा दिये ते कितना आया 75 तो हम यह आप डाइरेक्ट लिख सकते rég। 6 है बटा 8 को जब हमने भागा दिये ते कितना आया 0 b systems गुण कुण च Şimdi यहाइगा, जीरो, दस्थानलों शाठ हो जाएगा, शाठ को भगा करेंगे, तो फॉइन्ट तो भाग देंगे तो पॉइंट टूफ रहेगा, जब छे बटा आठ को भाग करेंगे, तो फॉइंट सेवन फाइबा, अब बोला है, कि छे बटा आठ में पांच का अस्थानी मान तो पाँच का अस्थान यहां निकलना बेहदा सायन है पाँच गुना पाँच है दो समलों के बाद कितना अस्थान पर है दो अंख है इसलिए इसको से यहां दो अंख है तो दो जीरो नीचे लिखी देंगे एक के साथ में अच्छा यहां पूछा है चार का तो यहां पर यहां हो जाएगा चार अच्छा यह बता यह दोस्त यहां हो जाएगा कितना चार हो जाएगा ठीक है चार गुना एक बटा उल्टा होता है दूसरे अस्थान पर भी है तो यहां पर भी नीचे में दो जिरो आ जाएगा अब देखों, इन दोनों का ये उफल पुछा है, तो कुल मिला के बात आ है, पांच गुणा एक बटा दोस, और चार गुणा एक बटा, सौरी, पांच गुणा एक बटा सौ, छार गुणा एक बटा सौ है, इनको सौम करेंगे था कितना होगा? मेरे दोस्त, इह हो जाएगा, पांच बाटा 100 है और 4 बाटा 100 है इनको जो रहेंगे तो नीचे में 100 रहदे करेगा आप 5 चार कितना हो जाएगा नौ हो जाएगा तो 9 बाटा 100 इस प्रशन का राइट एंसर होगा अप्सन नंबर सी इस कोश्चन का ठीक एंसर होगा ठीक है दोस्त हम उमीद कर रहे हैं कि इस कोश्चन को भी आप बरही आसान तरीका से समझ गया होगे बरते हैं लास्ट प्रशन की ओर चलिए अगला कोश्चन है पांच बाटा 11 और 11 बाटा 5 का यो कितना होगा आपके सामने ग्रूप D 2018 में इतना आसान कोश्चन पूछ लिया था बाई करो सल बाटा का जोर तो है कुछ नहीं 5 बाटा 11 प्लस 11 बाटा 5 का LCM ले लो इनको LCM लेके सल्व करेंगे एगारे और 5 का LCM लेके तो यह हो जाएगा पचपन अच्छा एगारे से भाग देंगे 5 5 से इस 5 में गुना करेंगे कितना हो जाएगा 25 हो जाएगा प्लस 5 से एक 15 में भाग करेंगे 11 1 का तो कितना नीचे में 55 जेवकातियों रहेगा 25 प्लस एक सब्सक्राइब तो हम उमीद करते हैं कि आप लोग सारे प्रशन को बहुत ही बनिया तरीका से समझ गया होंगे यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के पास सेर करें मिलते हैं नेक्स वीडियो में